सब्सक्राइब तू डॉक्टर शिवम्स मेडिकल लेक्शर एंड प्रेस दबल इकन सो दाट यू किन नेवर मिस अन अप्टेट हेलो एव्रिवन तो आज की लेक्चर में हम बात करेंगे इंफीरियर फेरेंजेल कंस्ट्रिक्टर मसल्स के बारे में इस इमेज में आप कंस्ट्रिक्टर मसल्स देख पा रहे हैं क्रिकॉइड का आटिलेज के पीछे सबसे पहले इंफीरियर फिर मिडल फिर सुपीरियर इन्फीरियर कंस्ट्रिक्टर मसल्स का जो औरीजन है वो है क्रिकॉइट कार्टिलेट से जबकि इनका इंसर्शन होता है फेरेंजिल राफे पे राफे एक ऐसा स्ट्रक्चर है जहां पे जो टेंडन है वो डिवाइड हो जाता है सेवरल पार्ट्स में इसके बाद हम बात करते हैं इसके इनल्वेशन की तो इसका इनल्वेशन है वेगस नर्व से जो की क्र realtà नव नुपर तैन अब हम बात करते हैं자는 की एक्शन का तो इसका аक्शन सिंपल है यह swallowing में help करती है क्योंकि pharyngeal region में यह present है constrictor muscle है तो यह क्या करती है जो हमारा bolus mouth के अंदर होता उसको isophagus तक ड्राक करने में help करती है Thank you so much I hope आपको यह video पसंद आई होगी इस video को like करें and share करें जाद जादा साथी comment section में अपने doubts बताएं मुझे ताकि मैं उन्हें बहुत जल्दी सी जल्दी clear कर पाऊं Thank you and wish you a very happy and healthy life